हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सबका नित्यास किचिन में तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए चटपटे भरवा तिंडे जो की बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगते हैं खाली में और यह जिस तरह से मैंने बनाए हैं अगर आप उस तरह से बनाएंगे तो यह कई दिनो हैं कि देखते हैं इसके लिए मैंने अधित्यों के लगबड टिंड़े लिये हैं जिना कि मैंने अच्छे से छील लिया है और पेहले फिर इन sporty मैंने पानी से भड़ लिया इसके बाद हम करेंगे इसके बीच में से चार टुकड़े कर लेंगे लेकिन अलग नहीं करना इनक एक कट इधर से लगाएंगे और एक कट उसके अपोजिट साइट से लगाएंगे और देखिए नीचे से चुपके रहेंगे नीचे से इनको पूरे तरह से काट के अलग नहीं करना है और इसी तरह से काट के हम अपने सारे टेंडे तैयार कर देंगे तो अगर अभी तरह आप तक फटापत पहुंच सके तो चलिए मैंने सारे ति govern द्रयाकर तयार कर लिए तो मसाला बनाने के लिए हमने एक प्लेट लेलिए जिसके अंदर हम सारे मसाले डाल इसमें हम सबसे पहले हम डालेंगे पिसी हुई सॉंफ तो जो सॉंफ होती है नॉर्मल उसको आप पीस लीजेगा एकदम महीन नहीं पीसना है तो अधर अधरा ही रखना है और दो चम्मच के लगभग हम इसमें सॉंफ डाल देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे दो बड़े चम्मच के लगभगी हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे तो दीखे एक चम्मच मैंने डाल दिया है और एक चम्मच मैंने और डाल दिया तो दो बड़े चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिलिया है इसके बाद आधा चमबच एनदर लाल मिर्च पावड़र डाल देंगे इसके बाद एब हम इसके अंदर अमचूर पावडर डालेंगे एक चुट्की के लगबग हम इसके अंदर ढालेंगे गरम मसाला पाउंडर अ can neither और एक के लगबग और हम ऑसके अंदर हींग डाल देंगे इंग डालने से हीपसे अच्छा आता है और आप जूसेदा ना ढुंदा बलकुल कि अब और उसके अनुसार आप चाहें तो इसमें अगर नमक कम हो तो थोड़ा नमक और डाल सकते हैं तो इस तरह से पहले मसाले को मिक्स कर लें और थोड़ा एक बार देख लें कि जो नमक है वो ठीक डलाए या नहीं डलाए अब इसके बाद हम इसके अंदर सरसो का तेल डालेंगे तो एक चमच मैंने इसमें सरसो का तेल डाल दिया है तेल जो नोर्मल है वैसा ही डालना है उसको गरम नहीं करना है अब इस मसाले को हम अच्छे से patience कर लेंगे चाहें तो आप चमची सायता से मिक्स कर सकते हैं और अगर चमम्च से नहीं हही होता है तो आप हाथ से भी इसको कौने कर सकते हैं तो देखिए जो यह मसाला है अछे से मैं ने मिक्सकर लिया है और अब ये मसाला मिक्सों के तदैयार हो गया है डिखे जो इसकी बैंडिंग ग्रश्क होजाने चाहिए देखिए दोना साइट से मैंने इसमें मसाला अच्छे से भर दिया है तो जिन लोगों ने भी मेरे वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया है और लाइक नहीं किया है वो फटाफट से इसे लाइक और शेयर कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगं तक ये रेसिपी मैं आप लोगों को ठेंक्स कहना चाहूंगी तो यह देखिए हमारे सारे टिंडे भर के तयार हो गए हैं और अगर आपके पास थोड़ा बहुत मसाला बच जाए तो उसको साइड में रख दीजेगा हम उसे बाद में यूज करेंगे और अगर नहीं बचता है तो कोई बात न बाकि आप चाहें तो कोई यूज कर सकते हैं तो जैसे हमारे जो तेल है वो गरम हो जाए इसके अंदर हम आधा चमच जीर डाल देंगे और एक चुटकी चमच के लगवाज हम इसमें भींग डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जीरा है वो हमारा जावा बाकि जालना नहीं चाहिए नब haven ऑफ जो हमने टिंडे बहर कर त्यार के थे भुझे सारे टिंडे हैं हम इसमें एक एक करके सीधर सीधरे डाल देंगे तो देखिए जो ये मेरे टिंडे है मैं इनको इसमें अब डाल दूगी जो आँच है उसको आप धीमी ही रखिएगा उसे तेज नहीं रखनी है और ये सारे टिंडे एक एक करके मैंने इसमें अच्छे से डाल दिये हैं सबी टिंडों को पहले एक साइड से डालेगा ताकि जब आप उसको पलटें तो आपको ध्यान रहें कि हाँ ये इस तरफ से सिख गए हैं और हमें इने अलट पलट करके तीनो चारो साइड से अच्छे से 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 शेक लेना है तो ये देखिए मैंने अपने सारे टिंडे इसमें डाल दिये हैं और अब हम इसको ये जो सब्जी है आप एक बार जरूर बना के देखिएगा ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और सब को घर में ये बहुत ही पसंद आती है और पूरी और परांठे के साथ तो इसका मजा ही अलग आता है तो देखिए अब मैंने इसको ठक दिया है और मैंने इसको ठक कर लगवग 5 मिनट के लिए पकाया है धीमी आज पर और अब देखते हैं देखिए एक साइट से जो ये टिंडे है वो सिख गए है अच्छे से और इन पर कलर भी बहुत अच्छा आ गया है तो अब हम इसको द पाने इंडे पलट दिये हैं और अब मैं इसको लगवग 5 मिनट के लिए सिमग्रेस पर और पकाऊंगी तो देखिए 5 मिनट हो गये हैं और अब देखते हैं यह उस साइट से कैसे सिखे हैं तो चलिए इनको पलट कर देख लेते हैं और यह देखिए दूसरी साइड से भी अच्छे से सिख गए हैं अब जिस साइड से यह थोड़े आपको लगें कि यहां से सिखे नहीं है उस साइड से आप इनको दुबारा से पलट दिए ताकि यह चारो साइड से अच्छे से सिख जाएं तो जो भी साइड इसकी थोड़ी बहुत कच्छी रगए हो वो साइड आप नीचे कर दीजे ताकि उस साइड से भी सिख जाएगा मैंने भी देखिए सारे टिंडे अलट पलट दिये हैं और जहां से यह सिके नहीं है वो साइड मैंने नीचे कर दिया अब हम इसको पांच मिनट के लिए धक कर दोबारा पकाएंगे तो देखिए मैंने इनको अब और अब पांच मिनट के बाद देखते हैं कि यह कैसे पके हैं तो चलिए पांच मिनट हो गए हैं अब हम इसको हटा कर देखेंगे कि हमारे टिंडे पक गए हैं या नहीं तो देखिए जो हमारे टिंडे हैं वो लगबग पक कर बिल्कुल तयार हो चुके हैं और कलर भी बह साइड में जो ओयल रहता है उसमें ताकि वो मसाला भी मेरा इसमें पख जाए और अगर आपके पास नहीं बचाया तो कोई बात की तो देखिए जो मैंने मसाला इसमें डाला था वो भी इसमें अच्छे से भून जाएगा आप साथ में और उसको हम अलट पलट करके अच्छे विन सब्सक्राइब और बीदा भी नंया जाएं और मेरी रसीपी पर नहीं होते हैं forgive you और ऐससे कैसे बनेरे रहते हैं तो एक बार इस रेसिपी को जरूर्आ कर करें चलिए Radha कि सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब कि ये और बिलकुल भी न जाएं और मेरे recipe को like करें और इसे share करें ताकि ज़्दा से ज़्दा लोगों तक ही पहुन सकें अपने groups में और अपने family में अपने friends को इसे share कीजिए इसे like कीजिये और subscribe कीजिए झाल झाल